वो 101 इंसान मारना चाहता था। लोग बोले, उस तरफ़ मत जाइए, वो आदमी जंगली है। तब गौतम बोले, अगर मैं नहीं जाऊँगा तो कौन जाएगा? वो बोला, बकवास, तुम ज़रूर पागल हो। तब गौतम बोले, तुम उस शहर जाओ जहाँ के सौ लोग तुम मार चुके हो। तो एक आदमी था, उसका असली नाम हम भूल चुके हैं। लोगों ने उसे अंगुलीमाल नाम दिया था। उसके साथ कुछ हुआ था। उसे लगा समाज उसके साथ अन्याय कर रहा है, तो वो क्रोधी बन गया। जब आप युवा होते हैं तब लगता है कि आपके साथ सब गलत हो रहे हैं। तो वो समाज से बहुत नाराज़ हो गया और उसने एक शपथ ली। वो शहर जहाँ उसके साथ अन्याय हुआ था, वहाँ के 101 लोगों को मारने की शपथ कि वो 101 लोगों को मारेगा और उनका एक अंगूठा काटकर अपने गले में माला की तरह पहनेगा, उंगलियों या अंगूठों की माला। तो वो ऐसा करने लगा और लोग वहाँ जाने से डरने लगे। वो रहता तो जंगल में था, पर और भी कई जगहों तक पहुँचने का वही रास्ता था। लोग मारे गए। कुछ सालों में उसने सौ लोग मार डाले अपनी वासना मिटाने के लिए, और वो एक और मारना चाहता था। तो एक दिन गौतम बुद्ध उस नगर में गए। तब तक वो उंगलियों की एक माला पहन चुका था। लोग उसे अंगुलीमाल कहते थे, यानी जो उंगलियों की माला पहनता था। अपनी शपथ पूरी करने के लिए उसे बस एक और उंगली चाहिए थी। गौतम बुद्ध उसी रास्ते से जाने वाले थे। लोग बोले, उस तरफ़ मत जाइए, वो आदमी जंगली है, वो इंसान नहीं है, उसे आप शिक्षा देकर ध्यान में नहीं बना सकते, मत जाइए, क्योंकि वो सिर्फ़ एक और जान लेना चाहता था, हम आपको नहीं खोना चाहते।
तब गौतम बोले, अगर मैं नहीं जाऊँगा तो कौन जाएगा? और उसे तृप्ति नहीं मिलेगी। उसे बस एक और उंगली चाहिए। मैं नहीं जाऊँगा तो कौन जाएगा? मुझे जाने दो। तो वे चल पड़े। अंगुलिमाल एक चट्टान पर बैठा था। उसे एक साधु चुपचाप आते हुए दिखाई दिया। अंगुलिमाल मशहूर था और वो खुश था। लोगों का डरना उसे पसंद था। उसका नाम सुनते ही लोग कांपते थे। उसे मज़ा आने लगा था। तो वो चट्टान पर बैठे बैठे ऊँची आवाज़ में बोला, मैं यहाँ बैठा हूँ और यही तुम्हारा अंत है। गौतम उसकी ओर देखकर चेहरे पर मुस्कान लिए चुपचाप चलते रहे। उसे बुरा लगा। आमतौर पर उसे देखकर या उसकी आवाज़ सुनकर लोग अपनी जान बचाने के लिए भागते थे। उसे यही पसंद था। पर यह व्यक्ति बस चले जा रहा था, जो उसे पसंद नहीं आया। वो चट्टान से कूदकर गौतम के सामने आकर खड़ा हो गया। उसने पूछा, तुम हो कौन? और क्या तुम जानते हो मैं कौन हूँ? उसने अपनी माला की उंगलियाँ दिखाई। ओह, और तुम मेरे बारे में जानते हो? गौतम बोले, मैंने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है, तो क्या करें? वे चलते रहे। तुम जा कहाँ रहे हो? मैं बात कर रहा हूँ और तुम चले जा रहे हो। गौतम बोले, मैंने बहुत पहले ही जाना बंद कर दिया था। मेरी कहीं जाने की कोशिश बहुत पहले ही बंद हो चुकी है, मैं पहुँच चुका हूँ। लेकिन आप कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं। तब अंगुलिमाल हंस पड़ा, वो बोला, बकवास, तुम ज़रूर एक पागल आदमी हो। मैं यहीं खड़ा हूँ और तुम कहते हो मैं जा रहा हूँ। तुम जा रहे हो और कहते हो रुक चुके हो। तुम्हें हुआ क्या है? गौतम बोले, नहीं नहीं, मैं बहुत पहले ही पहुँच चुका हूँ, मैं कहीं नहीं जा रहा, लेकिन आप कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आपको तरीका नहीं पता। आपको मेरी उंगली चाहिए या मेरी गर्दन? मेरे सिर को पेंडेंट बनाकर लटका लीजिए। उंगलियाँ तो हैं ही, अब मेरा सिर लटका लीजिए, यह हार में अच्छा पेंडेंट होगा।
क्योंकि मुझे मंजिल मिल गई है।
I've arrived.
अब मेरे शरीर से यहाँ होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप जो चाहें कर सकते हैं। देखिए, हत्या करने में मज़ा तभी आता है जब कोई डर जाए और मरना न चाहे। जब कोई मरना चाहे, उसे परवाह ना हो, तो उसे मारने का क्या फ़ायदा? और ऐसा लग रहा था कि उसे मारकर भी 101 लोगों की मारने की वासना पूरी नहीं होगी, क्योंकि इसे मारकर खुशी नहीं मिलेगी। फिर वो बोला, मुझे बताओ ये क्या है? तुम चल रहे हो पर कहते हो रुक चुके हो। मैं खड़ा हूँ और तुम कहते हो मैं चल रहा हूँ। आप अपने तरीके से तृप्ति खोज रहे हैं। 101।
I am fulfilled. That's the big difference.
मैं तृप्त हो चुका हूँ, यही बड़ा फ़र्क है। आप मेरी जान ले सकते हैं अगर आपको लगता है कि आप तृप्त हो जाएँगे तो, क्योंकि लोगों को तृप्त करना ही मेरा काम है। अगर ये इतनी आसानी से बिना शिक्षा के मेरा गला काट कर हो जाए, बस काट दीजिए। समस्या क्या है? तब अंगुलिमाल उनके स्टार शिष्य बन गए। फिर गौतम बोले, आप उस शहर में जाओ जहाँ के सौ लोग आप मार चुके हो। एक छोटे से शहर के सौ लोग, यानी उसने लगभग हर परिवार के किसी व्यक्ति को मार डाला था। तो गौतम ने उसे साधु बना दिया। गौतम के साधुओं को भिक्खु कहते थे। भिक्खु यानी भिखारी। तो उन्होंने उसे पीले कपड़े और एक भीख का कटोरा दिया। वे बोले, जाओ शहर में भोजन ढूंढो। तो अंगुलिमाल शहर में गया एक साधु के रूप में। लोग उसे देखकर डर गए। वे नहीं जानते थे कि वो यहाँ क्यों आया है। वे सब जाकर अपनी छतों पर खड़े हो गए क्योंकि वे उससे डर रहे थे। फिर जब उन्होंने देखा कि वो बदल गया है और अब भयंकर आदमी नहीं रहा, तो वे पत्थर फेंकने लगे, क्योंकि हर परिवार के लोगों को उसने मारा था। तो वो चलता रहा, उसे पत्थर लगते रहे और खून बहता रहा। जब पत्थरबाजी कुछ ज्यादा हो गई
Became little in excess.
तब गौतम आए और लोगों को रुकने के लिए कहा और बोले, ये वो आदमी नहीं है, ये आदमी मेरा हिस्सा है, तुम मुझ पर पत्थर फेंक रहे हो, रुक जाओ। इसे मारने का कोई मतलब नहीं है क्योंकि इसे बहुत मुश्किल तरीके से एहसास हुआ है। अब इसे मारकर बर्बाद मत कीजिए। तब अंगुलिमाल, जैसे कि मैंने कहा, एक स्टार शिष्य बन गए और पूरे देश में बुद्ध के जीने के तरीके और उनका ज्ञान फैलाने लगे। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसी तृप्ति चाहते हैं। आपको लगा था कि शिक्षा से तृप्ति मिलेगी। जैसे ही आप शिक्षित हुए, आपको लगा आप मूर्ख हैं, नौकरी ना हो तो शिक्षा का क्या फायदा। आपको नौकरी मिली, आप बहुत खुश हुए। फिर कुछ समय बाद आपको लगा आप मूर्ख हैं, इस पैसे का मैं क्या करूँगा अगर मुझे मेरे सपनों की स्त्री या पुरुष न मिले। तो वो भी हुआ। कुछ समय बाद आपको लगा आप मूर्ख हैं। ये चलता रहता है।
The desire is simply to expand, that's your desire.
इच्छा यानी विस्तार की चाहत, यही आपकी इच्छा है। अगर आप विस्तार करने के भौतिक तरीके चुनेंगे तो आप यहां तक या यहां तक या यहां तक जा सकते हैं, पर इच्छा बनी रहेगी। अगर मैं आपको धरती का राजा बना दूं तो आप दूसरे ग्रहों को देखेंगे। अगर मैं आपको सौर मंडल दे दूं तो आप आकाश गंगाएं देखेंगे। एक आकाश गंगा मिले तो आप दूसरी आकाश गंगाओं को देखेंगे। आप ये या वो नहीं चाहते, आप विस्तार चाहते हैं। अगर आप इसे होशपूर्वक खोजेंगे तो आप योग बन जाएंगे। योग यानी खुद को टेढ़ा मेढ़ा करना नहीं है, योग यानी आप सृष्टि के साथ एक हो जाएंगे। अगर आप ऐसा अचेतनता में करते हैं तो ये मजबूर करने वाली इच्छा बन जाती है।